Welcome to Kreatryx channel my dear friends, we are live. तो वापस आ चुके हैं मेरे भाई आप लोगों के लिए एक नया पावर पैक्ड, एक नॉलेज पैक्ड, एक इंटरेस्टिंग लेक्चर लेकर के अबाउट medium transmission line. तो मेरे भाई कल तक हम लोगों ने शॉर्ट transmission line कवर कर लिया था और आज डिस्कस करेंगे medium transmission line और बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे, सारे मॉडल डिस्कस करेंगे, चारों मॉडल, और साथ साथ डिस्कस करेंगे फेरेंटी इफेक्ट। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है फेरेंटी इफेक्ट, जो कि आज आप बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हो। जितना आपने डिटेल में कभी भी फेरेंटी इफेक्ट के साथ डील नहीं किया होगा, दैट इज गारंटीड। तो आज जो आप सीखोगे ना मेरे भाई, तो आपने आज से पहले कभी नहीं सीखा होगा। बहुत एंटरटेनिंग और बहुत इंटरेस्टिंग क्लास होने वाली है, बस मेरे साथ बने रहना लेक्चर के एंड तक, and then you will see कि एक घंटे के अंदर आप कितना कुछ आज गेन करने वाले हो। चलो तो फिर स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। क्लासिफिकेशन मैंने पहले ही बता दिया था, शॉर्ट मीडियम लॉन्ग का मतलब क्या होता है, और आज मीडियम के एनालिसिस की बात करेंगे। लेकिन मेरे भाई देखो, एक काम आप लोग कभी नहीं करते हो, बार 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 रिमाइंड कराना पड़ता है। क्या रिमाइंड कराना पड़ता है मेरे भाई? लाइक लाइक लाइक। कहां है लाइक? लाइक क्यों नहीं करते हो? जब क्लास में आ गए हो तो अटेंडेंस तो लगा दिया करो मेरे भाई। यहां आप 100% अटेंडेंस दे रहे हो लेकिन लगा नहीं रहे हो। कॉलेज में ना जाके लगवाते हो, यहां आकर के नहीं लगाते हो। चल क्या रहा है, चल क्या रहा है ये दुनिया में? ठीक है, घोर कलयुग हो गया है। ठीक है, तो लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो और सारे जगह हल्ला मचा दिया करो मेरे भाई कि आ चुके हैं लाइव, आ चुके हैं लाइव विद power systems. ठीक है, चलो तो सबसे पहले let me introduce myself for my friends who are meeting me for the first time. My dear friends, my name is Ankit Goyal. I got AIR 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded President of India Gold Medal by the President himself in the year 2013 when I graduated from IIT Indore. Till date, I have trained more than 1 lakh students in the online and the offline classes for GATE and ESE. But presently, I am working as a director at Unacademy for GATE department. लेकिन मेरे भाई ठीक है, जो किया सो किया। मोटिव क्या है, मोटिव क्या है इस यूट्यूब चैनल का, तो मुझे बताओ, आप लोग भी बताओ और मैं भी बताता हूं। मोटिव है मेरे भाई कि ये जो लिखा है ना, ये आपकी प्रोफाइल में लिखा होना चाहिए। ठीक है, आप लोगों की प्रोफाइल में लिखी होनी चाहिए ए I R 1 से लेके 100 तक, तब मजा आएगा मेरे भाई, तब कहेंगे ये चैनल हुआ है सक्सेसफुल। इस चैनल ने ऑलरेडी देखो यार रेवोल्यूशन तो ला दिया है, गर्दा उड़ा दिया है चारों तरफ। अब इसका सक्सेस डिपेंड करता है आप लोग फरवरी के अंदर जाकर के क्या करके आते हो, और फिर मार्च में हमें पता चलेगा ये चैनल कितना सक्सेसफुल हुआ है, है ना। तो इस चैनल की सक्सेस भाई मेरे हाथ में नहीं, आप लोगों के हाथ में भी डिपेंड करती है, तो आप लोगों के हाथ में लाई करती है। तो इस चैनल को यार सक्सेसफुल इतना बना देना ना, जगह जगह बच्चा बच्चा जानता हो, इंजीनियरिंग कवर करना है, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स कवर करना है तो Kreatryx चैनल से करना है।
अब देखो, अगर आप लोग भी चाहते हो GATE और ESE में टॉप रैंक लाना, तो मेरे भाई सबसे पहले तो ना Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेना। इससे बेहतर ऐप आपको तैयारी के लिए कुछ मिल ही नहीं सकती, तैयारी के लिए कुछ भी नहीं मिल सकती आपको इससे बेहतरीन ऐप। क्यों नहीं मिल सकती? इस पे सारे लाइव क्लासेस हैं टॉप एजुकेटर्स के, ठीक है। इसके अंदर आपके सारे लाइव क्विजेज हैं। आज मैं लेने वाला हूं रात को 10 बजे आपका ट्रांसफॉर्मर का क्विज, तो Unacademy ऐप डाल के रखना। इसके अंदर, इसके अंदर आपकी है टेस्ट सीरीज, सब कुछ फ्री है, सब कुछ। तो ये ऐप डाउनलोड कर लेना। और देखो, अगर आपको हमारा यूट्यूब का कंटेंट पसंद है, जो कि ऑब्वियसली है सर, जब भी तो बैठे हैं, पसंद है तभी तो देख रहे हैं, तो मेरे भाई ये लिंक हमने आप लोगों के लिए बना दिया है। इस लिंक पे जाना, सारे यूट्यूब के वीडियो देख डालो, खत्म कर डालो, पूरा कोर्स खत्म कर डालो। 2x में देखो, 3x में देखो, जितनी स्पीड पे देखना है देखो, ठीक है। लेकिन सारा सिलेबस रिवाइज कर डालो, सारा सिलेबस कवर कर डालो, सारी पीडीएफ पढ़ डालो, यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है, सब कुछ। ये आप लोगों का एनसाइक्लोपीडिया है GATE और ESE के लिए, तो बिल्कुल इसे रेफर करना और एक तोड़ू सी रैंक निकाल देना इस बार कि मजा आ जाए इंटरव्यू लेने में भी, मेरे को भी गर्व हो कहने में कि भाई ये बच्चा Kreatryx चैनल से पढ़ा और ये रैंकर है, ठीक है। देख के लगना चाहिए कि ये बच्चा रैंकर है मेरे भाई, ठीक है। चलो अब देखो, अगर आपको मेरी स्पेशल क्लास अटेंड करनी है तो एक और यूआरएल याद कर लो, जब कर ही रहे हो तो एक और सही। इस पे क्या है, इस पे सारी स्पेशल क्लासेस हैं, सारी स्पेशल क्लासेस हैं, जैसे Unacademy की मेरी अपकमिंग स्पेशल क्लासेस और जो पुरानी क्लासेस हैं वो भी यहाँ पे सारी पड़ी हैं। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपके फोन में Unacademy ऐप होना चाहिए। इस लिंक को ब्राउजर में डालना, ब्राउजर में जाके इसे ओपन करोगे, मेरा ये पेज खुल जाएगा। जिस सब्जेक्ट की जो क्लास देखना चाहते हो बिल्कुल देख सकते हो, ठीक है। अब एक बहुत बढ़िया पॉइंट आया कि सर डेटा कम पड़ जाता है यूट्यूब पे, और मेरे भाई यही खासियत है Unacademy की। Unacademy का डेटा कंजम्पशन यूट्यूब से 1/8 है, 1/8, समझ रहे हो, 1/8 टाइम्स। तो आप वहां पे ना 10-10 12 घंटे की भी क्लास अटेंड करोगे तो आपका मोबाइल डेटा खत्म नहीं होगा, it will be more than sufficient. इसीलिए Unacademy प्लस पे बच्चा जो है ना सारा दिन क्लासेस करता है, सारा दिन पढ़ता है और एक बढ़िया रैंक की ओर बढ़ता है। तो प्लस पे और क्या मिलता है मेरे भाई? क्लासेस तो सब जगह मिल रही है सर, हर कोई पढ़ा रहा है, आप क्या कर रहे हो? हम दे रहे हैं मेरे भाई डेली प्रैक्टिस पेपर आपको होमवर्क के लिए, हम दे रहे हैं आपको हर संडे टेस्ट आपके रिवीजन के लिए, हम दे रहे हैं आपको रिवीजन के लिए क्रैश कोर्स, ठीक है, हम दे रहे हैं आपको test series, previous year question, question bank, ठीक है। इसके अलावा डाउट क्लियरिंग, मैं एक हफ्ते में 5.5 घंटे सिर्फ डाउट्स लेता हूं। अब आप सोच के देखो किस हद तक डाउट क्लियर किए जा रहे हैं। इतना गजब कोई कर सकता है क्या? नहीं कर सकता मेरे भाई। और आइकॉनिक है प्लस का बड़ा भाई, जैसा आप जानते हो बड़े भैया हैं तो थोड़ी ज्यादा इज्जत देनी पड़ेगी, है ना, बड़े भैया की इज्जत ज्यादा होती है। ये काम भी ज्यादा करते हैं प्लस से, ये मेहनती भी ज्यादा है। कैसे? यहां मिलता है पर्सनल कोच। ये पर्सनल कोच ना आपको सारी स्ट्रेटेजी समझाता है। जैसे आप मेरे सेशन में आके बैठते हो ना, वैसे ही ये आपको सारी स्ट्रेटेजी वन टू वन समझाएगा कि जैसे इस सेशन में राशिद है तो राशिद को बताएगा भाई राशिद क्या कर सकता है, राशिद वो काम नहीं करेगा जो दिव्यांशु करेगा, ठीक है, समझ रहे हो ना। दोनों बच्चे अलग हैं तो दोनों की स्ट्रेटेजी अलग होगी, दोनों की स्ट्रेंथ वीकनेस अलग होगी, तो भाई उसी अनुसार इनकी स्ट्रेटेजी बननी चाहिए। और इसके अलावा पर्सनलाइज्ड टेस्ट एनालिसिस देगा, भाई कहां आप कमजोर हो ये बताएगा और उसको इंप्रूव भी कराएगा। इसके अलावा प्रिपरेटरी स्टडी मटेरियल अलग से मिलता है जिसमें कि आपका थ्योरी और क्वेश्चन बैंक होता है। इंटरव्यू गाइडेंस बहुत जल्द इसके अंदर जोड़ देने वाले हैं, तो फिर तो और मजा आ जाएगा, इंटरव्यू गाइडेंस भी आ जाएगा, ठीक है। तो मेरे भाई सब चीजें इसके अंदर इंक्लूडेड हैं। इससे बेहतर प्लेटफॉर्म, इससे कम डेटा खाने वाला प्लेटफॉर्म, इससे बड़े टीचर्स वाला प्लेटफॉर्म आज तक ना कभी था और ना शायद कभी होगा। जो इंडिया के कोने कोने से, नॉर्थ से, साउथ से, कश्मीर से कन्याकुमारी तक सारे टीचर को एक जगह लाके रख दिया, जहां लाखों बच्चा डेली पढ़ रहा है, इससे बढ़िया प्लेटफॉर्म क्या हो सकता है जहां आप चूज कर सकते हो। सर ये सब्जेक्ट ना हमें कंट्रोल सिस्टम विशाल सर से पढ़ना है, कोई बच्चे कहेंगे नहीं सर हमें आपसे पढ़ना है, कोई कहेगा नहीं सर पंकज सर से पढ़ना है। तो मेरे भाई ये चॉइस आपको सिर्फ इकलौता प्लेटफॉर्म देता है Unacademy, इतना पावरफुल प्लेटफॉर्म है, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं। प्लेटफॉर्म तो आप जानते ही हो और प्राइसिंग जाननी है तो बस मेरे साथ लास्ट तक जुड़े रहना, प्राइसिंग भी बहुत बढ़िया तरीके से बताऊंगा और सुन करके मजा आ जाएगा। कोई महंगा प्लेटफॉर्म नहीं है मेरे भाई। आज के टाइम में जिस लेवल के टीचर्स इस पे एग्जिस्ट करें ना, उस हिसाब से सबसे सस्ता प्लेटफॉर्म यही है। चलो तो भाई रिकैप कर लें, पहले रिकैप कर लेते हैं। अब रिकैप इतना उछल रहा है तो कर ही लेते हैं। तो रिकैप क्या कह रहा है कि भाई हम कर चुके हैं शॉर्ट transmission line, उसके पैरामीटर्स कर चुके हैं भाई वन जेड जीरो वन, फिर हम कर चुके हैं उसकी वोल्टेज की equation V R cos phi R plus I R and V R sine phi R plus I X का स्क्वायर अंडर रूट। और मैंने बताया था लीडिंग पावर फैक्टर पे माइनस साइन लगा देना, ठीक है, लीडिंग पावर फैक्टर पे माइनस साइन लगा देना। इसके अलावा हम लोग कर चुके हैं मेरे भाई, एक सेकेंड, ठीक है, ये जो है ना ये आपका रिकैप नहीं है, ये तो आज हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। तो यहां पे रिकैप हटा देते हैं, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया मेरे से। आज के लेक्चर में ये हम कवर करेंगे, समझे, आज के लेक्चर में कवर करेंगे मेरे भाई, टू बी कवर्ड, ठीक है। ये प्री कैप है, बहुत बढ़िया, ये रिकैप नहीं है, ये प्री कैप है। चलो आपने बहुत अच्छा आइडिया दिया मेरे भाई। देखो एक पी लगा देते हैं बड़ा सा, मजा आ जाएगा। लो भाई Pre cap, ठीक है। तो आज ये सारे टॉपिक्स हम लोग कवर करने वाले हैं और कवर क्या कर चुके हैं, शॉर्ट लाइन, शॉर्ट लाइन के parameter, voltage regulation, approximate voltage regulation, ये सारी चीजें कवर करा चुका हूं। ट्रांसफार्मर से कंपेयर करा चुका हूं, सिंक्रोनस से कंपेयर करा चुका हूं, एग्जैक्ट अप्रोक्सीमेट सब चीजें कर चुके हैं। और आज करेंगे medium transmission line, मजा आने वाला, मजा आने वाला लिटरली, ठीक है। चलें फिर पहले मॉडल से शुरू करें। सब लोग रेडी कि नहीं रेडी? जल्दी बताओ, सब लोग रेडी हैं? First model, shall we start? Shall we start the first model guys? Okay, let's go, let's go. Receiving end C model. आप जानते हो इस मॉडल में क्या होता है कि रिसीविंग एंड पे कैपेसिटर लगा दिया जाता है ना। पहले इंपिडेंस होती है और फिर वीआर के अक्रॉस कैपेसिटर होता है और कैपेसिटर का एडमिटेंस हमने दिखा रखा है जो कि होगा जे ओमेगा सी। और ये जो इंपिडेंस है ना मेरे भाई, ये होगा R plus J omega L, R plus J omega L. अब चलो शुरू किया जाए। करना क्या है, करना क्या है सर? शुरू तो कर दें, लेकिन ये तो बताओ करें क्या शुरू। करना ये है मेरे भाई, इसके एबीसीडी पैरामीटर निकालने हैं, यानी वीएस और आईएस की वैल्यू निकालनी है वीआर और आईआर के टर्म्स में। तो वो देखते हैं वीएस और वीआर, वीएस और आईएस कैसे आते हैं in terms of VR and IR. देखो सबसे पहले तो ये जो आईसी है ना, ये है line charging current. Transmission line में जो कैपेसिटर का करंट होगा वो कहलाएगा line charging current. Short line में तो आपने इग्नोर कर ही रखा था मेरे भाई, शॉर्ट लाइन में तो आपने शंट कैपेसिटर इग्नोर किया था ना, माने लाइन चार्जिंग करंट इग्नोर था, लेकिन यहां इग्नोर्ड नहीं है, यहां हमने कैपेसिटर दिखा करके लाइन चार्जिंग करंट शो किया। अब बताओ लाइन चार्जिंग करंट कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे सर? <coughs> ये होगा Y इंटू वी आर। बहुत बढ़िया, वी आर बाय इंपिडेंस करो या वी आर इंटू एडमिटेंस करो, वही चीज आपका होगा लाइन चार्जिंग करंट। अब मैं कहता हूं केसीएल लगा लेना मेरे भाई, केसीएल। ओके सर, आप कह रहे हो तो लगा लेते हैं केसीएल, लेकिन होगा क्या इससे? होगा ये, ये मिल गई आपको आईएस की इक्वेशन आ गई ना। मैंने बोला था वीएस और आईएस चाहिए, तो आईएस तो आ ही गया, आईएस तो डायरेक्टली आ गया Y V R plus I R. अब क्या बचा वीएस। वीएस के लिए क्या करूंगा, केवीएल लगाऊंगा, केवीएल लगाऊंगा। अच्छा एक चीज बताओ, अब की बार ना ये सोच रहे हैं दशहरे पे ना क्रैश कोर्स की जगह कुछ अलग किया जाए, कोई आइडियाज हैं तो बताओ क्या करें, कोई आइडियाज हैं तो कुछ बढ़िया करते हैं, दशहरा भी सेलिब्रेट करते हैं, कुछ सीखते भी हैं, मजा आएगा। ठीक है चलो अब देखो V R plus I S, I S है ना, I S की वैल्यू डाल रहा हूं। क्यों डाल रहा हूं? क्योंकि भाई आपको करना है वी आर और I R की टर्म्स में आउटपुट, वी आर और I R की टर्म्स में आउटपुट, ठीक है। तो गरिमा एनिमेटेड वीडियोस तो इस हफ्ते काफी सारे आने वाले हैं, मैंने काफी सारी प्लानिंग कर रखी है। जैसे मैं आपको बता भी देता हूं, इंडक्टर का आने वाला है, आरएल सर्किट का आने वाला है, हो सकता है ट्रांसमिशन लाइन के लिए भी एक एनिमेटेड वीडियो आ जाए। बहुत चीजें प्लान्ड है, चिंता मत करो, पाइपलाइन में बहुत कुछ है, लगा रहेगा। पाठशाला पे जुड़े रहो, फैलाते रहो, हम लोग मचाते रहेंगे, ठीक है। अब देखो वीआर का कोएफिशिएंट, मजा आ जाएगा। आज तो मुझे टाइम नहीं मिल पाया रिकॉर्ड करने का, वरना वीडियो तो रेडी है। ये हो गया ना, देखो अब ठीक है, ये थोड़ा सा हटा लेते हैं कि ये तो अंडरस्टूड है ही है, इसको दिखाना क्या है, वी आर आई आर, ठीक है। अब देखो वी आर का कोएफिशिएंट है वी एस में one plus Y Z, I R का है जेड, फिर I S का है वाई वी आर और वन आई आर. ये बन गए ना, ये बन गए, ये बात क्लियर हुई, ठीक है, ये चीज क्लियर हो गई ना। अब देखो इसके अंदर अगर आप देखोगे ए और डी, ए और डी तो बराबर है नहीं, है ना, ए और डी तो बराबर है नहीं, तो इसका मतलब है दिस इज एसिमेट्रिकल, एसिमेट्रिकल। यहां ए और डी तो बराबर निकला नहीं, तो दिस इज एसिमेट्रिकल। और सर रेसिप्रोसिटी का क्या होगा बेटा, एक बार ट्राई करके देखो, AD minus BC, AD minus BC, one plus Y Z minus Y Z, one plus Y Z minus Y Z. अब देखो एक लड़का मुझे सजेशन दे रहा है कि interaction with someone who already cracked GATE, तो मेरे भाई वो तो तुम रोज ही कर रहे हो इंटरेक्ट, और कैसे करोगे बताओ, है कि नहीं है? तो एडी माइनस बीसी आ जाएगा वन, तो रेसिप्रोकल तो है भाई, रेसिप्रोकल तो है, बिल्कुल सही कह रहे हो, रेसिप्रोकल तो है भाई। चलो कहीं तो इज्जत बच गई, रेसिप्रोकल तो है ही है, बट सिमेट्रिकल नहीं है। और आप ये जानते हो भाई प्रैक्टिकल ट्रांसमिशन लाइन तो सिमेट्रिकल भी होती है, रेसिप्रोकल भी होती है, यानी ये मॉडल कंप्लीटली एक्यूरेट नहीं है क्योंकि ये सिमेट्रिकल नहीं है। अगर मॉडल एक्यूरेट हो तो उसके अंदर भी वही कैरेक्टरिस्टिक दिखनी चाहिए जो कैरेक्टरिस्टिक एक्चुअल लाइन के अंदर दिखती हैं, लाइन के अंदर दिखती हैं।
मेरे भाई GATE के Exam में, टेक्निकल Exam में ऐसे शॉर्टकट नहीं होते, ऑप्शन देखा और मार दिया। ऐसा होता तो जो रैंकर होता ना वो ये कहता भाई बिना मेहनत के रैंक आ गई, घर बैठे बैठे रैंक आ गई, कुछ भी नहीं किया, ठीक है। ऐसे शॉर्टकट नहीं होते। एक चीज हमेशा जान लेना, ठीक है, एक चीज हमेशा जान लेना कि लाइफ में अगर सक्सेसफुल होना है मेरे भाई तो मेहनत का कोई शॉर्टकट नहीं है, ठीक है। ये हार्श रियलिटी है। अगर शॉर्टकट ढूंढोगे तो जिंदगी भर एक एवरेज पर्सन बन के रह जाओगे और जिंदगी भर शॉर्टकट की खोज में रह जाओगे। लेकिन जिस दिन तुमने ये मान लिया ना कि यार मेहनत तो करनी पड़ेगी, आज नहीं तो कल करनी पड़ेगी, तो आज कर लेते हैं, कल पे क्यों छोड़ें, ठीक है, कल पे क्यों छोड़ें, आज कर लेते हैं मेहनत। और अगर आज मेहनत कर लेंगे तो कल का दिन अपना अच्छा होगा, ठीक है, कल का दिन अपना अच्छा होगा। तो इसीलिए लग जाओ यार मेहनत में, ये सब शॉर्टकट वॉर्टकट छोड़ दो, ठीक है, ये सब शॉर्टकट वगैरह छोड़ दो, इतनी मेहनत कर डालो, भले ही रैंक में टॉप आओ ना हो, मार्क्स में टॉप आओ ना हो, सबसे पहले मेहनत में टॉप आना। गर्व से ये कहना मुझसे ज्यादा मेहनत कोई करके दिखाए तो मैं मानूं, ठीक है, मुझसे ज्यादा मेहनत कोई करके दिखाए तो मैं मानूं। जिस दिन ये फीलिंग आ गई ना, सक्सेस अपने आप मिलेगी, अपने आप मिलेगी। इतना कुछ सोचना नहीं है, सबसे पहले करना है। अब टाइम रह नहीं गया ज्यादा सोचने का, अब टाइम आ गया करने का। तो मेरे भाई अब नहीं किया तो फिर कभी नहीं, ऐसा सीन है अभी, अभी नहीं तो कभी नहीं। तो अब कर लो मेहनत, और इतनी मेहनत कर लो कि पहले से कोई कभी से भी लगा हुआ हो, हम उसे बीट करके दिखा देंगे। छह महीने से कर रहा है बच्चा मेहनत, करने दो, नौ महीने से कर रहा है करने दो, हम अगले तीन महीने में इतनी मेहनत करेंगे ना, उसके अब तक के टोटल को बीट कर देंगे। इतनी मेहनत हमें करके दिखानी है, ठीक है। तो अपने वाईफाई प्लान्स अपग्रेड करा लो, अपना डेटा पैक अपग्रेड करा लो और लग जाओ मेरे साथ, क्योंकि भाई मैं तो रेस्ट नहीं कर रहा हूं, मुझे नहीं पता आप लोगों को नींद कहां से आ रही है, मुझे नींद नहीं आ रही है जब तक आप लोगों की रैंक नहीं आ जाएगी, ठीक है। जिस दिन आप लोग रिजल्ट बताओगे ना GATE में, तो GATE के रिजल्ट के मैं दो तीन दिन बाद बहुत आराम से सोऊंगा, बहुत आराम से सोऊंगा। लेकिन उसके लिए आपको मेरे को टॉप रैंक ला के देना है। मैं भी एक खुशी के साथ सोऊंगा कि मेरे बच्चों की वन से लेके हंड्रेड तक सारी रैंक्स है, ठीक है। तो ये ड्रीम पूरा करना है, मेरा भी, आपका भी, हम सबका, ठीक है। चलो आगे चलें। मनीष मेरे भाई, मैंने notes के लिए लिंक तो बना रखा है बिटली वाला, उस पे जाओ ना, उस पे मिल जाते हैं notes. अब आ रहे हैं भाई फेरेंटी इफेक्ट पे। अब फेरेंटी इफेक्ट के भाई ऐसा मुंह नहीं खुला रह जाना चाहिए आप लोगों का, ये मुंह बंद करने के लिए लाए हैं फेरेंटी इफेक्ट समझाने के लिए। तो पहले उन बच्चों को बताते हैं जिन्होंने फेरेंटी इफेक्ट नाम ही नहीं सुना। तो फेरेंटी क्या है, ये क्या है नहीं कौन है। फेरेंटी एक साइंटिस्ट है। फेरेंटी एक ऐसा साइंटिस्ट है जिसने एक ऐसा इफेक्ट पता किया जो शायद सुनने में थोड़ा अजीब लगता है। सुनने में क्या अजीब लगता है कि मेरे भाई जब लोड ना लगाया जाए लाइन पे तो लाइन के रिसीविंग एंड की वोल्टेज सेंडिंग से ज्यादा आ जाती है। अगर लोड ना लगाओ यानी लाइन को खुला छोड़ दो, लाइन को खुला छोड़ दो तो रिसीविंग एंड पे, रिसीविंग एंड की वोल्टेज ज्यादा मिलती है सेंडिंग से भी, है ना। थोड़ा चौंकाने वाली बात नहीं है, वायर में कुछ कनेक्टेड ही नहीं है और दूर वाले पॉइंट का वोल्टेज पास वाले पॉइंट से ज्यादा है, यानी लोड का वोल्टेज सोर्स से ज्यादा है। तो ऐसा हमें पता किया फेरेंटी इफेक्ट ने, ऐसी बात हमें बताई। अब कई लोगों का मुंह बिल्कुल ऐसा हो गया होगा कि ये क्या हुआ, है ना, ये क्या हुआ। <coughs> तो इस चीज को प्रूव करूंगा, देखो कैसे। पहली बात तो this is due to the line charging current carried by the transmission line, ठीक है। लाइन चार्जिंग करंट जो लाइन कैरी करती है ना, उसी का नतीजा है ये, उसी का नतीजा है मेरे भाई। अब देखते हैं कैसे। अब देखो क्या होता है, अगर मैं बात करूं नो लोड की, तो एट नो लोड यहां पे बहुत बढ़िया बारिश स्टार्ट हो गई है बाहर, I R is zero, तो वी एस क्या है मेरे भाई? लेकिन आप लोग चिंता मत करो, हमें Unacademy वालों ने यूपीएस दे रखा है, क्लास नहीं रुकेगी, ठीक है। वीएस ये होगा A V R zero, V R zero क्या है? और देखो यार आप लोगों की अटेंडेंस गिरती जा रही है, ये अच्छी बात नहीं है, ये बिल्कुल अच्छी बात नहीं है कि आप लोग अटेंडेंस गिरा लिए हो, क्योंकि मेरे चैनल का ऑब्जेक्टिव डिफीट हो जाता है अगर बच्चे क्लास ना आए। बच्चे क्लास ना आए तो क्लास लगा के क्या करें, हम भी बारिश एंजॉय करते हैं भाई, ठीक है। अगर वोल्टेज बढ़ जाती होगी तो करंट कम हो जाता होगा ना, क्योंकि पावर, गरिमा ट्रांसफॉर्मर थोड़ी पढ़ रहे हैं बेटा, ट्रांसफॉर्मर थोड़ी पढ़ रहे हैं। सोर्स से चलने वाली पावर जो है लाइन में एब्जॉर्ब हो रही होगी लॉसेस की टर्म्स में और रिएक्टिव पावर की टर्म्स में, इतना ही तो है। लोड पे थोड़ी ना पावर पहुंचेगी जब लोड है ही नहीं, जब लोड है ही नहीं तो पावर दोगे किसे, समझ रहे हो? लोड है ही नहीं तो पावर कहां जाएगी, पावर सारी लाइन में एब्जॉर्ब हो रही है, ठीक है। अब देखो वी आर जीरो क्या हुआ, वी एस बाई ए। अब क्या होता है ना, जो ए पैरामीटर होता है बेटा, ये लेस देन इक्वल टू वन होता है, इसीलिए V R zero is greater than equal to V S. आप कहोगे सर हम नहीं मानते, हम नहीं मानते मेरे भाई कि वी आर ए जो है ना वो लेस देन इक्वल टू वन होता है। आप कहोगे सर देखो शॉर्ट लाइन में तो वन था, शॉर्ट लाइन में तो वन था, अब अभी जो हमने डिराइव किया वन प्लस वाई जेड, ये तो वन से बड़ा आ गया, यही कहोगे ना sir one plus Y Z तो हमें दिख रहा है वन से बड़ा है, वन से बड़ा है। तो मैं कहता हूं मेरे भाई ध्यान देना, इफ आर को अगर इग्नोर कर दें तो जेड क्या होगा, जे ओमेगा एल, वाई क्या होगा, जे ओमेगा सी, अब जरा देखना वन प्लस वाई जेड क्या होगा, one minus omega square L C हो गया वन से छोटा, हो गया ना वन से छोटा, ये बात क्लियर है। वन से छोटा अगर ये आ गया वैल्यू तो इसका क्या मतलब है, that no load receiving end voltage will be more than the sending end voltage. तो ये बात हमेशा गांठ बांध लेना कि जो ए होता है ना, ए वन से बड़ा हो ही नहीं सकता, ए transmission line में वन से बड़ा हो ही नहीं सकता। It will always be less than one, it will always be less than equal to one. तो शॉर्ट लाइन में वन था, और बाकी देखो जहां जहां कैपेसिटर कंसीडर करोगे, जहां जहां कैपेसिटर कंसीडर करोगे ना, ये वन से छोटा ही आएगा। शॉर्ट लाइन में कैपेसिटेंस इग्नोर्ड था इसीलिए ए आया था वन, और जहां जहां कंसीडर्ड होगा वहां ए आएगा लेस देन इक्वल टू वन। अब चलो ठीक है, मैथमेटिकल हुआ सर, फील नहीं आया है ना, फील नहीं आया ना उतना, कोई बात नहीं, कुछ और ट्राई करते हैं, थोड़ा डिफरेंट तरीके से ट्राई करते हैं। अब देखो फेजर डायग्राम से देखते हैं नो लोड पे, ठीक है भाई। अब देखो ये हो गया V R zero, no load receiving end voltage, ठीक है, no load receiving end voltage. अब मैं कह रहा हूं I R तो जीरो है, नो लोड पे I R क्या है, जीरो है। तो मेरे भाई ये जो आई सी है कैपेसिटर का करंट, कैपेसिटर का करंट हमेशा वोल्टेज से 90 डिग्री लीड करता है, मानते हैं सभी लोग। Capacitor current leads the voltage by 90 degree, leads the voltage by 90 degree. तो लो भाई ये हो गया आईसी। अब ध्यान देना नो लोड पे आईआर तो है आपका जीरो, तो ये जो आईसी है ना ये IS के बराबर है, ये IS के बराबर है, ठीक है। अब ये आईसी अगर IS के बराबर है तो जब केवीएल लगाओगे, ठीक है, जब केवीएल लगाओगे तो केवीएल में वीआर में क्या ऐड करोगे, IS into are और IS into J omega L, J omega L, ठीक है। अब देखो यहां लिखा था ना IS into Z, VR plus IS into Z, तो IS तो यही है, IS तो यही है मेरे भाई। अब मैं क्या करता हूं, ये देखो ये हो गया IS into are और ये हो गया IS into x, ठीक है, IS into are और IS into x.
ये हो गया वीएस। अब दिख रहा है वीएस से बड़ा है वीआर जीरो, ये बात नजर आई, VS is actually less than VR zero. तो हमने यही तो बोला, नो लोड पे रिसीविंग एंड वोल्टेज ज्यादा आती है, VS is less than VR zero, ठीक है। अब एक लड़का पूछ रहा है सर ए का कोई एंगल भी होता है? बिल्कुल होता है मेरे भाई, जब वाई और जेड कॉम्प्लेक्स नंबर हैं तो उनसे बनने वाला ए भी क्या होगा, कॉम्प्लेक्स नंबर। तो ये जो एबीसीडी पैरामीटर आते हैं ना, these are complex numbers, they are not real numbers. कभी-कभी रियल हो सकती है कोई वैल्यू, बट ज्यादातर वैल्यूज क्या होती हैं, complex. Practically these values are complex. बात समझ में आई? ठीक है। और ऐसा मत कहो कैपेसिटिव लोड में फेरेंटी इफेक्ट आता है, Ferranti effect line charging current की वजह से है, लोड की वजह से नहीं है। वो तो आप बोलोगे इसकी सर लीडिंग लोड में वोल्टेज रेगुलेशन नेगेटिव होता है। ध्यान से सुनना, बहुत सारे लोग ये बोलेंगे सर लीडिंग लोड में वोल्टेज रेगुलेशन नेगेटिव होता है। बहुत सही बात है, वोल्टेज रेगुलेशन नेगेटिव होता है, यानी दूसरे छोर की वोल्टेज सोर्स से ज्यादा होगी। आप कहोगे सर लो जी हो गया फेरेंटी इफेक्ट। नहीं मेरे भाई, ये फेरेंटी इफेक्ट उस इफेक्ट को नाम दिया जो बिना लोड लगे अगर रिसीविंग का वोल्टेज ज्यादा हो गया, बिना लोड लगे, लोड लगा के, लीडिंग लोड लगा के ज्यादा तो हो ही सकता है, वो बहुत नॉर्मल सी चीज है, लेकिन बिना लोड लगाए अगर रिसीविंग का वोल्टेज ज्यादा आ रहा है तब उसे कहते हैं फेरेंटी इफेक्ट। ध्यान में रखना ये बात। अब देखो क्या होता है, दो कंडीशन होती है, नो लोड और लाइट लोड, ठीक है, नो लोड और लाइट लोड। अब लाइट लोड का मतलब क्या होता है कि भाई छोटा लोड लगा है, आईआर की वैल्यू स्मॉल है, आईआर की वैल्यू स्मॉल है। अब देखो एक लड़का मुझसे डाउट पूछ रहा है, सर अगर ये मॉडल सिमेट्रिक होता तो क्या होता? तो मेरे भाई क्या मॉडल ही नहीं बदल जाता? दिमाग लगाओ, एक सर्किट सिमेट्रिक नहीं है तो उसे सिमेट्रिक बना थोड़ी सकते हो। सिमेट्रिक बनाने का मतलब क्या हुआ कि सर्किट ही चेंज हो गया, सर्किट चेंज हो गया तो फेजर तो बदलेगा बदलेगा मेरे भाई, फिर फेजर की बात ही कहां से आएगी, ठीक है। अब देखो आईआर छोटू सा लेंगे, एकदम छोटू सा, ये लो, ये लो आईआर, एक छोटा सा आईआर आप सभी के लिए, ठीक है। चलो, और इस दशहरे का गिफ्ट पता है ना, इस दशहरे पे मशीन का टेस्ट है तुम लोगों का, मेरे गिफ्ट ऐसे ही होते हैं। इस दशहरे पे मशीन का टेस्ट है साढ़े छह बजे Unacademy लर्निंग ऐप पे। ट्रांसफॉर्मर और डीसी पूछूंगा, नए पैटर्न पे लूंगा। ये हो गया आईसी। अब देखो केसीएल क्या कहता है, IS equal to IR plus IC, IS equal to IR plus IC, ठीक है भाई। ये आ गया आईएस।
या I S into R, I S into X, और ये क्या हो गया वी एस। अब देखो अभी भी दिख रहा है ना वी एस छोटा है, अभी भी दिख रहा है वी एस छोटा है वी आर जीरो से, वी एस छोटा है वी आर जीरो से मेरे भाई। तो यही तो है फेरेंटी इफेक्ट। चलो अब कुछ कुछ समझ में आई चीजें कि फेरेंटी इफेक्ट क्या होता है। दो तरीके से प्रूव किया, मैथमेटिकली और फेजर डायग्राम, ठीक है, फेजर डायग्राम। चलो अब अगला एक और तरीके से फेरेंटी इफेक्ट दिखाता हूं। एक और तरीका क्या होता है, आप ऐसा मान लो कि ये जो आर और एल है ना, ये आपकी शॉर्ट transmission lines है, और ये जो सी है ये एक प्योरली कैपेसिटिव लोड का काम कर रहा है। यानी रिसीविंग एंड सी मॉडल को नो लोड पे ऐसे भी विजुअलाइज कर सकते हो, एक शॉर्ट लाइन जिसपे लोड कैसा लगा है, कैपेसिटिव, जिसपे लोड कैसा लगा है, कैपेसिटिव। बात समझ में आई? तो आप ऐसा मान लो एक शॉर्ट लाइन में कैपेसिटिव लोड लगा है। अब अगर ऐसा मान लिया लीडिंग लोड पे वोल्टेज रेगुलेशन क्या होती है, नेगेटिव। वोल्टेज रेगुलेशन क्या होती है, नेगेटिव। तो मैंने ये बोला है इसे मान लो शॉर्ट transmission lines. अब अगर हमें ये पता है लीडिंग लोड पे वोल्टेज रेगुलेशन नेगेटिव होती है, शॉर्ट लाइन के लिए यही थी ना रेगुलेशन। ये मत कहना अब सर मीडियम में कैसे लगा दी मेरे भाई, थक चुका हूं मैं ऐसे फालतू सवालों से। शॉर्ट माना है विद अ कैपेसिटिव लोड, इसीलिए ऐसा लगाया है। देखो एक और डेरिवेशन आ गया, एक और डेरिवेशन आ गया नया, है ना, एक और डेरिवेशन आ गया नया। तो मैंने आपको तीन तरह से बता दिया फेरेंटी इफेक्ट, तीन तरह से। पहले ए के वैल्यू से, फिर फेजर डायग्राम से, फिर शॉर्ट लाइन के कंपैरिजन से। बताओ मजा आया कि नहीं आया? कभी सोचा था फेरेंटी इफेक्ट इतने तरीके से इमेजिन कर सकते हो? और मैं आपको बताऊं बहुत जगह आपको ना ये वाला फेजर मिल जाएगा, ये वाला, लेकिन ये कहीं नहीं मिलेगा, लाइट लोड वाला, लाइट लोड वाला नहीं मिलेगा कहीं पे भी, ठीक है। तो मेरे भाई ये बताओ मजा आया? मजा आया बढ़िया तरीके से कि क्या हो रहा है, क्या फेरेंटी इफेक्ट है, क्यों आ रहा है, लाइन चार्जिंग करंट की वजह से आ रहा है, और लाइट लोड और नो लोड में आ रहा है, लाइट लोड और नो लोड में आ रहा है। शॉर्ट लाइन में तो दिखेगा ही नहीं, क्योंकि वहां पे हमने क्या किया, कैपेसिटेंस इग्नोर कर दिया। तो जहां कैपेसिटेंस कंसीडर होगा वहीं दिखेगा, क्योंकि वहीं पे लाइन चार्जिंग करंट की बात आएगी, यानी मीडियम में दिखेगा और लॉन्ग में दिखेगा, मीडियम और लॉन्ग में, शॉर्ट में नहीं। तो देखो प्रैक्टिकली तो हर लाइन में होता है, प्रैक्टिकली ध्यान से समझना, प्रैक्टिकली हर वायर में कैपेसिटर होता है तो हर लाइन में फेरेंटी इफेक्ट होता है। ये तो अब आपके मॉडल जो आप बना रहे हो, सर्किट जो आप अपनी कॉपी पे बना रहे हो, ये हो सकता है शो करें, हो सकता है शो ना करें। शो करें तो बहुत बढ़िया, क्योंकि एक्चुअल में तो होता है। शो ना करें तो बेकार है, क्योंकि जो चीज एक्चुअल में हो रही है आपकी कॉपी पे नहीं दिख रही, तो आपकी कॉपी पे लिखा हुआ कॉन्सेप्ट गलत है। ठीक है, ये आपकी कॉपी पे लिखा हुआ कॉन्सेप्ट गलत हो जाएगा। बात को समझो ना, अगर बाहर टंगी वायर में कोई चीज हो रही है और वो मैं डिराइव नहीं कर पा रहा, वो मेरे मॉडल में नहीं दिख रहा, तो मेरा मॉडल गलत है। ठीक है, अब आ जाते हैं अगले पे। ठीक है, बहुत देर हो गई एक मॉडल पे, आगे चलते हैं, बोर हो गए ना। सेंडिंग एंड सी मॉडल, ठीक है, सेंडिंग एंड सी मॉडल। अब सेंडिंग एंड सी मॉडल में क्या होता है, कैपेसिटर लगा होता है सेंडिंग एंड पे। अब इसको हम कर देते हैं आईसी, आईसी, ठीक है, आईसी माने लाइन चार्जिंग करंट, यानी कि मैं देख रहा हूं आई स्पेस एस डबल ई नहीं आईसी, समझ गए। चलो अब देखो, सबसे पहले लगा रहा हूं इस बार केवीएल, केवीएल, तो क्या करोगे, I R Z, simple, ठीक है, I R Z, ये जो है जेड है ना impedance, I R into Z. लो भाई वीएस की इक्वेशन तो सीधे सीधे मिल गई, लेकिन I S की रह गई। I S की कैसे निकालोगे, I S लिखोगे I R plus I C, I R plus I C. अब आई सी क्या होगा मेरे भाई, कैपेसिटर वीएस के पैरेलल है, वाई वी आर मत लिख देना इस बार, वाई वी एस। अब वीएस क्या है भाई, V R plus I R Z, तो Y V R plus I R one plus Y Z. अब देखो भैया पैरामीटर भर लेते हैं। अब देखो यहां लगेगा आपको जोर का झटका धीरे से, जोर का झटका धीरे से लगने वाला है। अरे मेरे भाई ये सब डेरिवेशन आगे आएंगी, लेंथ बढ़ने से फेरेंटी इफेक्ट बढ़ता है कम होता है, सब आएगा, रुक तो जाओ, लॉन्ग लाइन तक पढ़ाने तो दो। क्यों इतनी जल्दी में रहते हो ये बताओ। मैं आजकल ये देख रहा हूं कि जनता ना जल्दी में ज्यादा रहती है। अब मैं ये तो कह ही सकता हूं मुझसे एक जनरेशन आगे ही हो गए, अब तो मैं बूढ़ा ही कहलाऊंगा, लेकिन मेरे भाई अब आप लोग इतनी जल्दी में रहते हो, समझ नहीं आता कौन सी ट्रेन छूट रही है। आराम से समझो, हर कॉन्सेप्ट ब्यूटीफुल है, बहुत चीजें सिखा के जाएगा। अब देखो यहां पे भी ए तो डी के बराबर नहीं है, तो भैया ये वाला मॉडल भी है एसिमेट्रिकल। और ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, A D minus B C है वन, ये हो गया रेसिप्रोकल। लेकिन अब एक बात पे ध्यान दो मेरे भाई, यहां आएगा ए है वन, दिख रहा है ना, पहला पैरामीटर वन है, तो V R zero will be equal to V S by A होता है ना, तो यहां कोई फेरेंटी इफेक्ट नहीं है। अब आप कहोगे सर धोखा, आपने तो धोखा कर दिया, अभी तो आपने बोला कि भाई कैपेसिटर रहता है तो फेरेंटी इफेक्ट आता है, अब आप धोखा दे रहे हो, अब कह रहे हो कैपेसिटर है लेकिन फेरेंटी इफेक्ट नहीं है। भाई ये तो जो है, ये तो जो है ना सिर चकराने वाली बात है, सिर चकराने वाली बात है। अब चंद्र प्रकाश कह रहे हैं कि सर लाइफ फास्ट हो गई। मेरे भाई गेट का एग्जाम अभी भी एक ही साल में होता है। <laughs> एक चीज बताओ, गेट का एग्जाम तो नहीं छह महीने में होने लग गया ना, अभी भी एक ही साल में होता है। मुझे नहीं पता तुम्हारी लाइफ कैसे इतनी फास्ट हो गई कि तुम्हारा साल या तो जल्दी बीतने लगा, ठीक है, या तो तीन सौ पैंसठ से कम दिन हो गए, या दिन में चौबीस घंटे से कम टाइम हो गया। अब मुझे नहीं पता इनमें से कौन सा तुम न्यूटन सॉरी आइंस्टीन की रिलेटिविटी थ्योरी लगा रहे हो, मेरी तो समझ से बाहर है, ठीक है, मेरी तो अभी भी उसी स्पीड पे चल रही है। अब देखो बात है कैपेसिटर के होते हुए भी फेरेंटी इफेक्ट क्यों नहीं आया। बहुत सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है, बहुत सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है। देखो लाइन चार्जिंग करंट यूं घूम गया, यानी कि फेरेंटी इफेक्ट इसलिए नहीं आया, IC does not enter Z. IC जब Z में घुसा ही नहीं तो वो केवीएल को इफेक्ट कैसे करेगा, वो केवीएल को इफेक्ट कैसे करेगा, सोच के देखो। आईसी जब तक केवीएल की इक्वेशन में इन्वॉल्व होना स्टार्ट नहीं करेगा जब तक फेरेंटी इफेक्ट आ ही नहीं सकता। अब बताओ कौन सा मॉडल अच्छा है, कौन सा मॉडल अच्छा है बताओ जल्दी से, कौन सा मॉडल बढ़िया लगा, रिसीविंग या सेंडिंग? कौन सा बढ़िया लगा, ये नहीं है कि खरीदने आए हो भैया ये वाला नहीं ये वाला दे दो, कौन सा मॉडल प्रैक्टिकली अच्छा है, प्रैक्टिकली कौन सा बेटर है, जल्दी बताओ प्रैक्टिकली कौन सा बेटर है, सेंडिंग या रिसीविंग? एक बच्चा, दो बच्चे बोल रहे हैं सेंडिंग सेंडिंग सेंडिंग। अरे मेरे भाई आंख, अच्छा मान लो आप लोगों के आगे एक शेर आके खड़ा हो जाए, आप आंखें बंद कर लोगे तो शेर गायब हो जाएगा? बताओ, आंखें बंद कर लोगे तो शेर गायब हो जाएगा या आपकी जान बच जाएगी? नहीं बचेगी ना, नहीं बचेगी ना। अब मेरे भाई सेंडिंग एंड फेरेंटी इफेक्ट नहीं बता रहा, लेकिन बाहर रखी लाइन में तो हो रहा है।
तो ये तो गड़बड़ हुई ना, जो चीज हो रही है ये हमें बता नहीं रहा है। सेंडिंग एंड में हमें पता ही नहीं लग रहा फेरेंटी इफेक्ट हो रहा है यार, बाहर एक्चुअल लाइन में हो रहा है, हम तो कॉपी में सेंडिंग एंड से रिजल्ट निकाल के ले गए। क्या करेगा ना एग्जामिनर, कॉपी मुंह पे फेंक के मारेगा, क्या बोलेगा कि ये क्या लेकर के आ गए भाई, बाहर रीडिंग कुछ आ रही है, तुम्हारी कॉपी में वैल्यू कुछ आ रही है, तो अच्छा कैसे हो गया? सोच के देखो मेरे भाई। अच्छा एक चीज सोचो, एक वायर में रेजिस्टेंस है, तुमने क्या किया, तुमने अपनी कॉपी में रब कर दिया, कहा कि सर अब रेजिस्टेंस नहीं है, अब रेजिस्टेंस नहीं है, लो हमने जीरो रेजिस्टेंस कर दिया, तो क्या वायर का रेजिस्टेंस जीरो हो जाएगा क्या? वायर का रेजिस्टेंस जीरो हो जाएगा क्या? ऐसे ही मेरे भाई फेरेंटी इफेक्ट अगर मॉडल में नहीं दिख रहा तो इसका यह मतलब नहीं है फेरेंटी इफेक्ट गायब हो गया, इसका मतलब मॉडल घटिया है, मॉडल घटिया है। तो receiving end is better than sending end because, because it shows, because it shows Ferranti effect. ठीक है भाई, चलो अब आते हैं इन सबके बाप पे, इनके बेटर मॉडल पे, nominal T model, T model. अब देखो यहां पे बीच की वोल्टेज V1 दिखा दी, कैपेसिटर का करंट IC। अब सबसे पहले केवीएल लगा लेते हैं। V1 निकाल रहा हूं, बीच की जो वोल्टेज है वो है VR plus IR Z by two, VR plus IR Z by two. ठीक है, अब इसके बाद क्या होगा, IC होगा Y V one, Y V one. और देखो मेरे भाई, मुझे इंग्लिश हिंदी में ना खींचा मत करो, एक इंग्लिश वाला उधर से खींच रहा है, इधर से हिंदी वाला खींच रहा है, मैं क्या करूं, मैं एक समय में दोनों लैंग्वेज कैसे बोलूं? ठीक है, मैं एक समय में दोनों लैंग्वेज तो बोल नहीं सकता, इसीलिए जो लैंग्वेज बोल रहा हूं उसी में समझ लो। ठीक है, दोनों में पढ़ा रहा हूं, कुछ इधर कुछ उधर, लेकिन एक लेक्चर में दोनों मत एक्सपेक्ट करो। ठीक है भाई, चलो अब IS क्या है, IS है IR plus IC, IS है IR plus IC। मेरे भाई जो तुम्हारा नाम है तो तुम्हारा नाम लेके तो मैं हाई भी नहीं कह सकता, वीडियो मेरी सेंसर हो जाएगी, नाम भी तो ऐसा रखते हो। माँ बाप का दिया नाम इतना बुरा क्यों लगता है भाई तुम लोगों को? क्यों भाई, घर वालों को कभी बताते हो ऐसे ऐसे नाम रख रखे हमने? घर वाले भी सोचेंगे गलती कर दी लड़के का नाम रख के, है ना।
देखो एक इक्वेशन तो आ गई ना, एक इक्वेशन तो आ गई, IS आ गया ना। अब बचा क्या है, VS। अब बचा क्या है, VS, ठीक है। अब VS कैसे निकालें सर? VS निकाल लो मेरे भाई KVL से, उसमें क्या दिक्कत है, कितनी बड़ी बात हो गई। लो अभी निकाले देते हैं। ये होगा ना V1 plus I S Z by two, V one plus I S Z by two. अब वैल्यू डाल दो यहां पे, V1 कितना है भाई, VR। समझ तो आ रहा है ना डेरिवेशन, समझ में आ रहा है ना डेरिवेशन। IS कितना है भाई, Y V R plus one plus Y Z by two I R. अब देखो क्या करना है, VR और IR के टर्म्स को क्लब कर लेना है, क्लब कर लेना है। देखो VR का पहला टर्म है वन और यहां से आएगा Y Z by two, Y Z by two, ठीक है। फिर IR में है Z by two, IR में इधर भी है Z by two, तो IR into Z by two common ले लो। मजा आ रहा है भाई लेक्चर में, पता चल भी रहा है डेरिवेशन कर रहे हैं और आज तुम डेरिवेशन में इतना बैठे हो। अब देखो Z by two common लिया, ये बचा वन, ये बचा one plus Y Z by two, one और one plus Y Z by two, समझ में आ रहा है ना। अब देखो यहां हम कर देते हैं खेल खत्म, टू कॉमन निकाल लो ब्रैकेट में से, ठीक है, ये टू है ना, टू कॉमन निकाल लो, बचेगा one plus Y Z by four. अब देखो मैं A B C D parameter लिख देता हूं, फिर इस पे ऑब्जर्वेशंस लेते हैं, ठीक है, फिर इस पे ऑब्जर्वेशन लेते हैं। इसको ना रटने का तरीका भी बताऊंगा, ये एग्जाम के लिए रटे होने चाहिए पैरामीटर, नॉमिनल टी और पाई के। एक बार पाई करा दूंगा ना फिर बताऊंगा। अब देखो वीएस में क्या आ रहा है, वीएस में आ रही है पहली term one plus Y Z by two, one plus Y Z by two, फिर दूसरी आ रही है Z one plus Y Z by four, फिर आ रही है Y One plus Y Z by two, ठीक है, वाई और फिर one plus Y Z by two, ठीक है भाई, ये समझ आया। अब देखो ए और डी बराबर दिख रहे हैं, बराबर दिख रहे हैं, तो ए और डी बराबर हैं, जिसका मतलब है this model is symmetrical, symmetrical, ठीक है। A D minus B C निकाल लेते हैं, ठीक है, A D minus B C निकाल लेते हैं। A D minus B C क्या होगा, one plus Y Z by two square minus Y Z one plus Y Z by four. अब देखो ये तो आप खोल के कर ही लोगे, वन आएगा, ठीक है, ये एक्सपेंड कर लेना यार। अब इतनी उम्मीद मत रखो कि मैं ए प्लस बी स्क्वायर कराऊंगा कि A square plus B square plus two A B, ये नहीं करेंगे, ठीक है, ये तुम कर लोगे, इतना तो मुझे भरोसा है, ये भरोसा मत तोड़ना कभी, इससे भी नीचे निकलो। अब इतना हो गया ना, इतना हो गया। अब आपसे मैं ये पूछता हूं ए की वैल्यू ज्यादा कौन सी है? ये जो रिसीविंग एंड में आई थी कहां गई, वन प्लस कहां गई, ये रही, वन प्लस वाई जेड बड़ा है, वन प्लस वाई जेड बड़ा है, या one plus Y Z by two बड़ा है? वन प्लस वाई जेड बड़ा है या one plus Y Z by two बड़ा आएगा? तो बड़ा आता है one plus Y Z by two. क्यों? ऐसे सोचो, <coughs> देखो ये one minus omega square LC बना था ना, तो one minus omega square LC by two बनेगा वो, तो वन के ज्यादा करीब कौन हुआ, one plus Y Z by two. One के ज्यादा करीब कौन हुआ, one plus Y Z by two, ठीक है। तो मैं ये कहता हूं is more close to one than one plus Y Z, ठीक है, then one plus Y Z. One plus Y Z के मुकाबले ना ज्यादा करीब है वन से, और ये वन से ज्यादा करीब है, इसीलिए इसमें है लेस फेरेंटी इफेक्ट। आप कहोगे सर फेरेंटी इफेक्ट को ए से डायरेक्टली कैसे रिलेट करेंगे? देखो वी आर जीरो आता है V S by A, V R zero आता है वी एस बाय ए। अब ए जितना छोटा होगा वी आर जीरो उतना बड़ा चला जाएगा, ए जितना छोटा होता जाएगा वी आर जीरो उतना बड़ा होता जाएगा। अब वी आर जीरो अगर इतना बड़ा होता जाएगा तो फेरेंटी इफेक्ट ज्यादा है, वी आर का बढ़ना ही तो फेरेंटी इफेक्ट है, तो वी आर अगर ज्यादा बढ़ गया तो फेरेंटी इफेक्ट ज्यादा है, वी आर अगर कम बढ़ा तो फेरेंटी इफेक्ट कम है। यहां पे ए की वैल्यू वन के ज्यादा करीब है, ए की वैल्यू वन के ज्यादा करीब है, इसीलिए, इसीलिए यहां फेरेंटी इफेक्ट कम है, फेरेंटी इफेक्ट कम है।
ठीक है। अब आदर्श ने एक थ्योरम दी है हमें कि जो नेटवर्क सिमेट्रिक होता है वो रेसिप्रोकल भी होता है। मेरे भाई ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं है कि जो नेटवर्क सिमेट्रिक हो वो रेसिप्रोकल भी हो, दोनों प्रॉपर्टीज अलग-अलग हैं, ठीक है, दोनों प्रॉपर्टीज अलग-अलग हैं। ऐसे ले लो ना वन वन जीरो जीरो, तो ये सिमेट्रिक तो है, रेसिप्रोकल तो नहीं है। सॉरी वन वन और ऐसा ले लो one one minus one minus one, ठीक है, one one minus one minus one, model तो बना ही सकते हैं। अब अगले पे आ गए पाई पे, अगले में आ गए पाई पे। अब पाई में मैं क्या करता हूं ना, बीच में एक नया करंट डिफाइन कर देता हूं आई। अब मैं आपसे कहता हूं ये करंट है आई सी वन और ये है आई सी टू। सबसे पहले मुझे ये बताओ आई सी वन कितना है, आई सी वन कितना है सर? ये है y by two into V R, y by two into V R, ठीक है। अब कोई ये पूछ रहा है एडवर्स इफेक्ट क्या होते हैं फेरेंटी इफेक्ट के। अरे भैया वोल्टेज बढ़ गई, इंसुलेशन को खतरा हो गया, और इससे एडवर्स क्या होगा? वोल्टेज का रेटेड से ऊपर जाना अच्छी बात थोड़ी है, क्यों भाई? थोड़ा सा दिमाग भी लगाया करो यार, थोड़ा सा प्रोसेसिंग बस, और कुछ नहीं चाहता मैं। तुम लोग क्लास में ना बस थोड़ा सा दिमाग लेके आ जाओ, बाकी रख के भी आओगे तो भी चलेगा, बट एकदम खाली हाथ मत आया करो, ठीक है। खाली हाथ तो फिर भी ठीक है, खाली सिर मत आया करो। अब देखो ये आया, अब मैं पहले वीएस निकाल लेता हूं। जब मुझे Z में करंट मिल चुका है तो मैं कहूंगा VR plus I Z, ठीक है, VR plus IR plus Y by two VR into Z, VR one plus Y Z by two plus I R Z. ये तो आ गया भाई, ये तो आ गया एक वीएस तो आ गया। अब बचा क्या? I S, I S बच गया। I S है I plus I C two, I C two. I क्या है sir? I R plus Y by two V R. और सर आई सी टू क्या है? आई सी टू है बेटा Y by two V S. लेकिन हमें आर एच एस में ना वी आर और I R चाहिए होता है, वी एस नहीं चाहिए, तो वी एस हटाना पड़ेगा। कैसे हटाओगे? वी एस यहां से डाल देना, वी एस यहां से डाल देना। तो क्या है मेरे भाई? I S I R I R plus Y by two V R ठीक है, अब देखो I R वाली टर्म्स ना एक साथ कलेक्ट कर लो, इसको सिंप्लीफाई कर लेना, मतलब इसमें मैं क्या बताऊं, इसको ना सिंप्लीफाई कर लेना, बहुत बढ़िया आंसर आ जाएगा पहले की तरह। मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूं, ठीक है। अब इतना तो आप लोग कर ही लोगे, बेसिक अलजेब्रा है। अब देखो इसके बाद ना पहले ये मॉडल पूरा करता हूं, फिर मैं आपको बताता हूं ये याद कैसे करना है। बस आपको ना टी और पाई के पैरामीटर याद करने हैं, टी और पाई के, दैट इज इंपॉर्टेंट। और कल जो है ना, कल मैं आपको लॉन्ग लाइन करवाऊंगा, कल बढ़िया तरीके से लॉन्ग लाइन करेंगे। अब देखो यहां भी ए और डी तो बराबर दिख रहे हैं, ठीक है, ए और डी बराबर दिख रहे हैं, तो भाई सिमेट्रिक तो है, ए और डी बराबर हैं तो सिमेट्रिक तो है। और देखो A D minus B C निकालोगे ना, वो भी यहां पे भी वन आएगा, तो ये रेसिप्रोकल भी है, तो बहुत बढ़िया नेटवर्क है, क्योंकि प्रैक्टिकली लाइन भी यही होती है, सिमेट्रिक और रेसिप्रोकल, सिमेट्रिक और रेसिप्रोकल। बात क्लियर हुई? बात क्लियर हुई यहां तक? अब प्रिंस कह रहे हैं लैगिंग लोड हो तो अब फेरेंटी इफेक्ट का फायदा होगा क्या? मेरे भाई देखो लैगिंग लोड है और लाइन में कैपेसिटेंस है, तो एनीवेज पावर फैक्टर इंप्रूव हो जाएगा ना लाइन की कैपेसिटेंस से। तो आप ये कह सकते हो लाइन कैपेसिटेंस का लैगिंग लोड में बेनिफिट ये होता है कि पावर फैक्टर इंप्रूव हो जाता है, पावर फैक्टर इंप्रूव हो जाता है, ठीक है। अब देखो आपको यहां पे दिख रहा है ना, A T is equal to A pi, दोनों का ए तो सेम आ रहा है ना, तो same level of Ferranti effect. अब देखो मैं आपको बताता हूं इसके पैरामीटर याद कैसे करने हैं, पैरामीटर याद कैसे करने हैं। देखो आपको ये तो याद रहेगा ना, one plus Y Z by two आता है ए और डी, ए और डी आता है one plus Y Z by two. अब बी में जेड आना है और सी में वाई आना है, बी में जेड आएगा और सी में वाई, लेकिन एक टर्म बच गई one plus Y Z by four. Sir ये कहां रखें, सर ये कहां रखें one plus Y Z by four? तो मेरे भाई देखो, देखो यहां पे आपने जेड को दो हिस्से में डिवाइड किया तो जेड के साथ रखा, यहां आपने y को दो हिस्से में डिवाइड किया तो y के साथ रखा, यानी जो भी पैरामीटर z या y दो पार्ट्स में डिवाइडेड है उसके साथ लिखोगे one plus y z by four, यानी पाई में y के साथ, z में t के साथ, सॉरी t में z के साथ, t में z के साथ। अब बात आती है सर दोनों में से कौन सा मॉडल यूज करना चाहिए, ठीक है, दोनों में से कौन सा मॉडल यूज करें, क्वेश्चन ये आता है। तो मेरे भाई मैं ये कहता हूं दोनों में से वो मॉडल यूज करो जिससे एनालिसिस आसान हो। तो क्या होता है ना, देखो जो पावर सिस्टम एनालिसिस है, जो पावर सिस्टम एनालिसिस है ये होता है नोडल एनालिसिस। ये ना लोड फ्लो में आप देखोगे ये होता है नोडल एनालिसिस। तो इसीलिए बेस्ट मॉडल कौन सा होगा? Best model has minimum nodes, क्योंकि जितनी नोड्स होती है ना नोडल में उतनी इक्वेशन बनती हैं। अब देखो पाई में तो दो नोड्स हैं, एक सेंडिंग और एक रिसीविंग, लेकिन टी पे जाओगे तीन नोड हो गई, सेंडिंग, रिसीविंग और ये बीच में मिड पॉइंट, तीन नोड्स आ गई ना, ठीक है, तीन नोड्स आ गई। अब अगर मेरे भाई तीन नोड्स आ गई बीच इसमें, तो यहां पे आपकी टी के अंदर तीन इक्वेशन बनेंगी, पाई में दो बनेंगी, तो pi is better than T, pi is better than T. इसीलिए आप ना पावर सिस्टम में ये देखोगे ज्यादातर जगह पाई मॉडल ही यूज होगा, क्योंकि यहां होती हैं दो नोड्स और टी में होती हैं तीन नोड्स। समझ में आया? तो pi model is always preferable. जब हम लोड एनालिसिस करेंगे ना, जब हम लोड एनालिसिस करेंगे तब हम पाई मॉडल का यूज करेंगे, ठीक है, लोड फ्लो एनालिसिस। अब समराइज करा दें, अब सब लोगों का एक्सप्रेशन ऐसा होगा समरी के अंदर। तो देखो याद तो बस क्या करना है, नॉमिनल टी और नॉमिनल पाई, ठीक है, याद दो ही मॉडल करने हैं मेरे भाई, सारे मत करने बैठ जाना, क्योंकि बाकी दोनों पे ना सवाल आएगा नहीं। आ गया तो कभी नेटवर्क से बना देना, वैसे तो भूले भटके भी नहीं आता है उस पर क्वेश्चन, आज तक तो आया नहीं। जब उनके पापा मॉडल बैठे हैं तो फिर छोटे छोटे बच्चे मॉडल पे क्यों आएगा सवाल, उससे बढ़िया मॉडल है आईआईटी के पास।
ठीक है, अब देखो याद करने का मैंने तरीका बता दिया ना, जो भी पैरामीटर दो भाग में डिवाइड होगा उसी पैरामीटर के साथ आप one plus Y Z by four लगाओगे। अब आपको क्या पता होना चाहिए, देखो सेंडिंग एंड वाले मॉडल में ए तो था वन, रिसीविंग एंड वाले में वन प्लस वाई जेड जो कि था मिनिमम, तो यहां पे क्या था मैक्सिमम फेरेंटी इफेक्ट। तो हम ये कह देते हैं फेरेंटी इफेक्ट का ऑर्डर क्या होता है, तो एएस सॉरी सेंडिंग एंड में तो होता ही नहीं है, उससे ज्यादा होता है टी और पाई में, और उससे भी ज्यादा होता है रिसीविंग एंड में। ठीक है, सेंडिंग एंड के अंदर तो जीरो होता है, सेंडिंग एंड के अंदर तो जीरो होता है, और बाकी उससे ज्यादा होता है टी और पाई में, और सबसे ज्यादा होता है रिसीविंग एंड में। समझ आया? समझ आया सभी लोगों को कि किस तरह से फेरेंटी इफेक्ट का ऑर्डर डिफाइंड है? क्लियर है? चलो, तो मीडियम लाइन के अंदर बस आपको इतना याद करना और कुछ भी याद नहीं करना। Ferranti effect back of the mind हमेशा रखना कि जब कभी लाइन में चार्जिंग कैपेसिटेंस होगी, लाइन चार्जिंग करंट होगा, तो receiving end no load voltage will be more than sending end voltage. अब देखो जैसा मैंने बताया, अगर मेरी स्पेशल क्लासेस अटेंड करना चाहते हो तो इस लिंक पे चले जाना। कल मैं पावर सिस्टम इकोनॉमिक्स के प्रीवियस ईयर लगवाने वाला हूं, पावर सिस्टम इकोनॉमिक्स के प्रीवियस ईयर लगवाऊंगा इकोनॉमिक लोड डिस्पैच के, दोपहर साढ़े बारह बजे। ठीक है, तो उसका लिंक आपको यहां मिलेगा अपकमिंग स्पेशल क्लासेस में। ठीक है, और ये चैनल तो भाई आपके लिए बोनांजा है, ये चैनल तो आपके लिए एनसाइक्लोपीडिया है, इस पे सारे सब्जेक्ट पड़े हुए हैं। एक बार रिव्यू करो, एक बार सर्च करो, सारे सब्जेक्ट जितने भी गेट में आते हैं सब इस चैनल पे आपको मिलेंगे, कोई भी सब्जेक्ट नहीं बचेगा। ठीक है, और अगर आप प्लस पे आते हो मेरे भाई तो, तो माहौल ही अलग है, क्योंकि इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर एक साथ लाइव क्लास ले रहे हैं, आपके सारे डाउट्स क्लियर कर रहे हैं। इसमें 12 महीने का Subscription पड़ेगा 27 टू 25, लेकिन कोड क्या लगाना पड़ेगा मेरे भाई, अंकित ईएसई। ये आपका मेरा हम सबका कोड है अंकित ईएसई। 18 मंथ्स का Subscription में आप बस 7000 एक्स्ट्रा पे करो, छह, छह महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे 34,650 में अंकित ईएसई से। और 5000 अगर ऐड करते हो तो you can go for 2 year. यहां पर मंथ कॉस्ट सबसे कम पड़ेगी, पर मंथ सबसे कम पड़ेगी 39,624 मंथ्स के लिए। ठीक है, डेढ़ हजार रुपए भी नहीं पड़ेगा पर मंथ।
आइकॉनिक पे जाते हो तो प्लस का बड़ा भाई है, प्लस के सारे बेनिफिट हैं और साथ साथ personal coach, interview guidance, study material included है। 12 महीने 40,500, कोड बस याद रखना अंकित ESE, और 24 मंथ्स में 54,000 यूजिंग द कोड अंकित ESE। और देखो ये मेरा Unacademy प्रोफाइल है, इसे फॉलो कर लेना ताकि जब जब मैं Unacademy पे लाइव आऊं आप लोगों को नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए। और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है मेरे भाई, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, ये आपको दिख रहा होगा GATE AIR 1, इस पे आप कनेक्ट हो जाओ, आपको सारे लिंक्स जितने भी लेक्चर लेता हूं मिलते रहेंगे, ठीक है। अब इलेक्ट्रिकल जंक्शन पे अभी मैं 8:30 बजे ओपैम्प स्पेसिफिकेशन कवर करने वाला हूं, तो जंक्शन पे आ जाना। पाठशाला पे एनिमेटेड वीडियोस आ रहे हैं भर भर के, इसको सब्सक्राइब कर लो। गेट क्वेश्चन पे PYQ हम लोग लगा रहे हैं, तो गेट क्वेश्चन सब्सक्राइब करना है। और इसके अलावा जेई और एई एग्जाम के लिए दो चैनल हैं, Unacademy SSC JEE और जीएस टर्मिनल RRB SSC, ये दो चैनल्स आप सब्सक्राइब कर लो अगर जेई और एई एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। बाकी चैनल अपने मैकेनिकल, सिविल और सीएस वाले दोस्तों को बता देना, उनके लिए भी कंप्लीट सिलेबस यूट्यूब पे अवेलेबल है। So thank you everybody, like share और सब्सक्राइब करना मत भूलना। वो लाल बटन दबा देना सब्सक्राइब वाला और बेल आइकन हिट कर देना, घंटी बजा देना चैनल की, जब जब कुछ भी होगा आपके पास नोटिफिकेशन आएगा, इसलिए घंटी बज जानी चाहिए। और सभी दोस्तों से शेयर कर देना, बेहतरीन content free of cost provide किया जा रहा है यूट्यूब पे, ठीक है। चलो फिर अभी 8:30 बजे मिलते हैं जंक्शन पे, ओपैम्प डिस्कस करेंगे। Thank you.